देश्वर में अगनी वीरों की परिक्षा के बाद अब अलग अलग जगों पर उनकी ट्रेनिंग दी जा रहे हैं जबलपुर में भी अगनी वीरों की ट्रेनिंग हो रही है शार में अलग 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 जगों पर अगनी वीरों को प्रस्रिक्षन दिया आ जा रहा है जमो एंड काश्मीर राइफल्स रेजिमेंट सेंटर के कमार्णिंग आफिसर ब्रिगेडियर राज़ शर्मा का कहना है कि एगनी बीर भर्दी प्रक्रिया के तर चेल होकर आई यह वाउ में जबरदस उत्सा है जब ये सोलजर अपनी ट्रेनिंग पूरी कर निकलेंगे तो हमें पूरा यकीन है कि देश को बहतर नागरी के साथ अवल दरजे के सैनिक साबित होंगे सर मैंने सर बारत्य सेनों में सर सैनिक थे सर मेरे घर के पापा दादा सर उनको देखना में बहुत मोटिवेट हुआ हूँ तो समय आज इस मुकाओं पर खड़ा हूँ तो मैं बहुत अंदर सर में रंदर जोस भर हुआ है और समय ऐसे में आद करता रहूंगा आगे और उप अच्छे लड़के हैं बहुत मैं कहूंगा कि यह आगे जाके देश के लिए बहुत अच्छे नागरिक बनेंगे और बहुत अच्छे सोल्जेस बनेगे है कि अगिव इरो की परिक्षा के बाद अब अलग अलग जगहों पर उनकी त्रेनिंग की जा रही है जब अलग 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 जगहों पर अगनीवीरों ने को प्रशुक्षिखन दिया जा रहा है जमुइन कश्मीर राइफल्स रिजिमेंट सेंटर के कमांडिंग आफिसर ब्रिगेडियर राजर शर्मा का कहना है कि अग्निवीर भरती प्रक्रिया के तहत चैन होकर आए युवाओं में जबरदस्त उत्सा है जब ये सोलजर अपने ट्रेनिंग पूरी कर लेंगे तो हमें पूरा यकीन है कि देश को बैतार नागरी के साथ अवल दर्जे के सैनिक साबित होंगे इन में उत्सा बहुत है इन में एक्सल करने की इच्छा है ये कुछ करना चाहते है जिन्दगी में ये बहुत उच्छों के अपने ट्रेनिंग को ले के और अच्छे लड़के हैं बहुत मैं कहूंगा कि यह आगे जाके देश के लिए बहुत अच्छे नागरिक बनेंगे बहुत अच्छे शोल्जर्स बनेंगे ये